हेलो दोस्तों, आपका स्वागत है आपके अपने चैनल Upchar Nuskhe में। हम चैनल Upchar Nuskhe में रोज एक लेटेस्ट वीडियो अपडेट करते हैं। यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो सबसे पहले आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को सब्सक्राइब कर लें, जिससे आप डेली एक नई वीडियो देख सकेंगे। बालों को तेज़ी से और जल्दी लंबे करने के असरदार उपाय। ज़्यादातर लड़कियों को लंबे और घने बाल ही पसंद होते हैं। मजबूत बाल पाने के लिए हम न जाने कितने तरीके अपनाते हैं, लेकिन तब भी हमारे बालों में कोई फ़र्क नज़र नहीं आता। अगर आप लंबे, घने और चमकदार बाल पाना चाहते हैं तो आज हम आपको कुछ ऐसे आसान उपाय बताएंगे जिनके प्रयोग से आप काफ़ी कम समय में ही लंबे और घने बाल पा सकते हैं। स्कैल्प की करें मालिश। क्या आप जानते हैं कि मालिश करने से स्कैल्प में ब्लड फ्लो बढ़ता है, जिससे पोषक तत्व आसानी से आपके बालों तक पहुंच पाते हैं। इसलिए बालों को पोषण देने और बालों को लंबे और घने बनाने के लिए बालों के साथ ही स्कैल्प की भी हल्के हाथों से मालिश करें। बालों को ट्रिम करना है ज़रूरी। यदि आप चाहते हैं कि आपके बाल भी जल्दी-जल्दी बढ़ते रहें तो समय-समय पर बालों को टिप के हिस्से से ट्रिम कराते रहें ताकि आपके बाल बढ़ते रहें और साथ ही आपको दो मुँहे बालों से भी छुटकारा मिल सके। कंडीशनर का करें प्रयोग। जिस तरह आप शैम्पू का प्रयोग अपने बालों को मुलायम और साफ करने के लिए करते हैं, उसी तरह कंडीशनर का प्रयोग बालों को पोषक तत्व पहुंचाने के लिए किया जाता है। इसलिए कंडीशनर का प्रयोग भी आपके बालों को लंबे करने में काफ़ी लाभकारी साबित हो सकता है। ठंडे पानी से ही धोए बाल। जब भी आप बाल धोएं तो हमेशा ठंडे पानी का ही प्रयोग करें। ठंडे पानी से बाल धोने से यदि किसी तरह के मॉइस्चर की हानि हुई होगी तो वह भी लौट आएगी। और साथ ही याद रखें कि बालों को कभी भी ज़्यादा गर्म पानी से धोने की भूल ना करें। ऐसा करने से आपके बाल कमज़ोर और रूखे हो सकते हैं। हीट स्टाइलिंग टूल्स का प्रयोग करने से बचें। हेयर स्टाइलिंग के लिए रेगुलर बेसिस पर हीट स्टाइलिंग टूल्स के प्रयोग से बचें। स्ट्रेटनर और कलरिंग के प्रयोग से भी आपके बाल कमज़ोर होकर टूटने लगते हैं और जिसका असर आपके बालों की ग्रोथ पर पड़ने लगता है। इसलिए जहां तक संभव हो इनके प्रयोग से बचें। फ्रेंड्स, अगर आपको यह सभी बातें पसंद आई हो तो आप हमारे चैनल Upchar Nuskhe को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलें।